नमस्कार दोस्तों, हेल्पफुल चैनल में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों, आज हमारा टॉपिक है लाल किताब में राहु के, राहु का फल। राहु का लाल किताब के अनुसार 12 भावों में क्या फल होता है, वो किस तरीके से क्या रिजल्ट देता है, आपको व्यक्ति के जातक में क्या कॉम्बिनेशन होता है, ये मैंने राहु की सीरीज़ में चालू किया है। आज मुझसे मैं कोशिश करूँगा कि पूरी वीडियो बना सकूँ, अगर नहीं होते हैं तो कोई बात नहीं, मैं इसका सेकंड पार्ट भी बना दूंगा। तो दोस्तों, राहु का हम लोग शुरुआत करते हैं। तो सबसे पहले बता दूं, चैनल सब्सक्राइब कर दीजिए, चैनल से रेड बटन होगी इसको क्लिक कर दीजिए, उसके बगल में रिंग बेल होगी इसको प्रेस कर ताकि नई वीडियो अपलोड होने पर नोटिफिकेशन के रूप में मिल जाए। और समस्याएं हो तो मेल कर दीजिए nitin549@gmail.com पे। धन्यवाद दोस्तों। ठीक है दोस्तों, अब हम लोग चलते हैं राहु का रिजल्ट। राहु क्या है दोस्तों? लाल किताब राहु को बताती है कि राहु का क्या रिजल्ट होगा पहले भाव में, सेकंड भाव में, थर्ड भाव में, ये किस तरीके से है। तो वैसे लाल किताब एक पोइट्री में लिखी गई है, मैं उस पोइट्री को थोड़ा सा आपको पढ़ के सुनाता हूँ और आपको समझाऊंगा उसके क्या है। ठीक है, जैसे यहाँ पे लिखा है कि राहु मालिक है लहर दिमागी का, बिजली कड़क होता है। इसका मतलब क्या हुआ? राहु मालिक है लहर दिमागी, बिजली कड़क का होता है। मतलब लाल किताब कहती है कि जो राहु है, अगर वो एक बिजली, मतलब दिमाग में एक करंट, जैसे नहीं बिजली होती है, अच्छा तुरंत चमकेगी और फिर तो बुझ जाएगी, तो उसी तरीका से कि राहु जो आपके माइंड में अचानक थॉट देगा और फिर उसके बाद वो थॉट अचानक गायब भी हो जाएगा। बस ये आपके माइंड के कैप्चर की बात है कि वो, वो जो माइंड में थॉट आता है उसको वो ग्रहण कर सके। ठीक है, दूसरी लाइन, दूसरा लाइन ये है कि रंग शाम है या नीला, उसका काम चमक हो करता है। उसका रंग बताया है कि ये नीला कलर का हो या शाम का हो उसका, लेकिन ये काम चमक का ही करता है। मतलब अगर इसको आप राहु को कहें कि ये नीला कलर का, डार्क कलर का है, तो भी ये चम, मतलब वो कलर है ना आपके लिए शाइनिंग का ही काम करेगा, मतलब आपको उस चीज़ में शाइन करेगा। शनि मंगल के साथ इसका हाथी हुए, मतलब शनि मंगल के साथ जब ये कॉम्बिनेशन में होता है तो ये हाथी का काम करता है, मतलब उनके इशारों पे चलता है। ठीक है, पदम शर्म भी कराता है, मीन्स उनके पैरों में एक चक्र का निशान भी देता है। अगर शनि मंगल अगर साथ में राहु का कॉम्बिनेशन है तो आपके पैरों में कहीं ना कहीं चक्र बने होगा पदम। ठीक है, चंद्र को मध्यम करें, ग्रहण सूरज को होता है। अगर चंद्रमा के साथ में बैठे तो चंद्रमा की गति को कमजोर कर देता है, गम कर देता है, और सूरज के साथ बैठा हो तो उसको ग्रहण लगा देता है। ठीक है, गुरु के साथ धुआं हो, अगर गुरु के साथ अगर राहु का कॉम्बिनेशन आ जाता है तो राहु के गुरु को क्या करता है, उसको धुआं कर देता है, मीन्स उसकी जितनी भी अच्छी है उसको सारी चीज़ें खराब कर देता है, तो उसकी सब चीज़ आपके सब गड़बड़ होने लगते हैं आपके साथ। बुध को उड़ता उड़ता उड़ाता रहता है, उड़ता करता रहता है। मीन्स बुध के साथ रहेगा तो आपके दिमाग में हमेशा ऐसे ख्याल उत्पन्न होंगे जिससे कि आप कभी एक सही डिसीजन ले नहीं पाएंगे, ठीक है। और शुक्र के साथ रहता है तो शुक्र का बहुत बड़ा शत्रु होता है और के और केतु के साथ कॉम्बिनेशन है तो अगर राहु को अगर हमें ठीक करना है तो हमें केतु का ठीक करना होगा। तो केतु अगर हम ठीक कर लेंगे तो राहु अपने आप ठीक हो जाएगा, ठीक है। भूचाल भूचाल आलसी जिस दम हो है खून अचानक करता है, मतलब कि ये, ये राहु जब भी होता है तो अचानक आपकी ज़िंदगी में एकदम तूफान खड़ा कर देगा और खून खराबा मीन्स एक तरीके से आपके अचानक लाइफ में बहुत सारी चीज़ें परेशानी पैदा कर देगा, ठीक है दोस्तों। अब हम बताते हैं कि राहु का पहले भाव में फल। राहु अगर यहाँ पे पहले भाव में होता है तो क्या कहते हैं, लग्न में वैसे भी राहु को खराब माना जाता है, ठीक है। ये केतु के, और अगर राहु लग्न में होगा तो केतु ऑब्वियस सी बात है सप्तम भाव में होगा, ठीक है, है इसलिए के, केतु जब सप्तम भाव में होगा तो शुक्र का ऋण बना देता है, ठीक है। तो ऐसा में होता है कि क्या करेगा, पति पत्नी के सुख में कमी कर देगा, ठीक है, इस तरीके से। तो इसका उपाय के लिए हमें क्या करना पड़ेगा कि हमें केतु का ऋण उतारना पड़ेगा। इसके लिए आपको साल में एक बार एक उपाय ये करना होगा कि सौ रोटी बना के एक ही दिन आपको गाय को खिलाना है, ठीक है। तो अलग अलग गाय को खिला सकते हैं एक ही दिन में, ठीक है। और फिर ऐसा अगर लग्न में राहु तो आप बताता है कि ऐसा व्यक्ति किसी से बिजली का सामान या काला या नीला कपड़े मुफ्त में ना लेके आए। अगर कोई दे भी तो उसके तो वो अगर दे तो आप उसको किसी गरीब व्यक्ति को दान कर दे तो ज़्यादा ठीक है। अगर लग्न में राहु होता है तो यात्राएं बहुत कराता है, ठीक है। लग्न में राहु यात्रा अधिक करवाता और कई बार भी विदेश में यात्रा कर देता है। ये इंसान को सही काम तथा सही फैसला नहीं लेने देता है। इस कारण कई कई बार पढ़ाई भी अधूरी जाती है। मकान एवं कामकाज बदली करवाता रहता है और बिना कोई कार छोटे मोटे इल्ज़ाम लगवा देता है। किसी है किसी को अब बिना सलाह किसी किसी को और बिना कोई कार छोटे मोटे इल्ज़ाम भी लगवा देता है। किसी की सलाह नहीं लेने देता है। फिर भी जो इंसान काम करता है उसे नुकसान ही करवा देता है। अगर इसके ऊपर शुभ ग्रहों की युति या दृष्टि हो तब कम परेशानी था। अगर पाप ग्रहों का प्रभाव अधिक हो तो इंसान की ज़िंदगी में खराबी पैदा करता है। लग्न में राहु वाले व्यक्ति को मैं आप हमेशा ड्राइवर, पुलिस या मिलिट्री के कार में देखा होगा। ये लोग एक जगह पे टिक के काम नहीं करते क्योंकि इनकी बदली जल्दी हो जाती है। लग्न में राहु इंसान को मोटापा भी देता है, मोटापा पैदा कर देता है और मोटापे का संबंध राहु से होता है। राहु शरीर के अंदर गैस भी पैदा गैस भी पैदा करता है और ये कहा जाता है कि मोटापे का संबंध भी राहु से है, ठीक है। लग्न में जो राहु बैठा होता है उसकी दृष्टि पंचम, सप्तम और नवम भाव में पड़ती है। जहाँ पे राहु की दृष्टि, जहाँ पे भी राहु की दृष्टि होती है वहाँ पे खराबी पड़ देता है। राहु नक, मतलब निगेटिव सोच का एक कारण होता है, ठीक है।
और जिसके कारण इससे ये अपनी पाचन शक्ति भी कमज़ोर कर देता है। राहु से बचाव के लिए आप लोग अपने शरीर में अधिक से अधिक चांदी धारण करें, ठीक है। और हर साल चार किलो जौ और प्लस चार सूखे हवन वाला नारियल जो है चलते पानी में जल प्रवाह करें, ठीक है। लूले, लंगड़े, अंधे, पागल व अपाहिज व्यक्ति की सेवा करें, गरीब कन्या की शादी में मदद करें, बिजली की चोरी ना करें, ठीक है। तो यहाँ पे आप इस तरीके से राहु आपको रिजल्ट देगा। अब राहु अगर हम देखें कि राहु का द्वितीय भाव में क्या फल होता है, तो द्वितीय भाव के हिसाब से हम राहु का फल बताएंगे कि दूसरे घर में राहु का फल भी अच्छा नहीं माना जाता है। यहाँ पर राहु क्या करता है कि राहु गुरु और शुक्र दोनों ही का दुश्मन है, ठीक है, सेकंड हाउस, क्योंकि अगर लाल किताब कहती है कि यहाँ पे जो वृषभ राशि आती है उसका स्वामी शुक्र होता है और कारक ग्रह जो होता है गुरु, वो दोनों का ही दुश्मन करता है। तो इस तरीके से यहाँ पे तो यहाँ पे आपका राहु या शुक्र और गुरु को दोनों को खराब करता है, ठीक है। और यहाँ पे दूसरे घर में बैठ जाने के शुक्र और गुरु पे दोनों का ऋण बन जाता है, तो इन दोनों का हम ऋण उतारेंगे, इन दोनों का उपाय करेंगे, तब हमारा यहाँ पे राहु शांत रहेगा, ठीक है। तो जब लड़के और लड़की कुंडली में अगर मिलाए जाते तो राहु केतु पे अवश्य ध्यान दे दिया जाता है, ठीक है। उस समय राहु केतु का अवश्य ध्यान दीजिए। अगर किसी की कुंडली में राहु दूसरे घर में बैठा हो तब परिवार सुख में बाधा जरूर करेगा, ठीक है। जातक के ऐसे व्यक्ति के जुबान में थोड़ा सा करवाहटपन लाएगा, ठीक है, और परिवार में बीमारी, परेशानी या झगड़ा लड़ाई पैदा कर देगा, धन रुकने नहीं देगा। जातक शराब, बीड़ी, सिगरेट या तमाकू भी खा सकता है, क्योंकि दूसरा जो घर होता है मुंह का कारक होता है और राहु जहर का रूप है, इसलिए नशीली चीजें भी खा सकता है। एक और अनुभव हम लोग बता सकते हैं कि जब राहु राहु केतु दूसरे घर में होते हैं तो जातक की जो एज 18 साल की उम्र के आसपास पढ़ाई लिखाई में रुकावट पैदा करता है, क्योंकि जब राहु केतु साढ़े सोलह साल से लेकर अठारह साल के बीच में दोबारा चक्र लगाते हैं तो दूसरे घर में आ जाते हैं। तो ऐसा राहु क्या करता है, विद्या में रुकावट पैदा करते हैं। दूसरे घर में राहु केतु होने पे विदेश जाने का योग भी बनता है, क्योंकि पापी ग्रह परिवार से दूर भेज देते हैं। राहु को शांत रखने के लिए यहाँ पे आपको क्या करना चाहिए, एक गोल चांदी की गोली बनाकर अपनी ऊपर वाली जेब में, जो आप पॉकेट जेब होती है उसमें आप रख लिया करिए, ठीक है। और अगर नहीं बन सकते तो एक चांदी की गोली बना के चांदी की जंजीर में अपने गले में पहन लें। तो इसका कारण ये है कि गोल क्यों, क्योंकि चूंकि गोल जो बुध है और चांदी चंद्रमा है, चंद्रमा से राहु शांत होता है और कड़वा बोलने से बचाव रहता है। केतु दूसरे घर में भी राहु जैसा है फल करता है, ठीक है। तो दोस्तों ये हमने बताया कि आपको राहु में आपका है। अब हम आपको तीसरे घर में बताते हैं कि राहु अगर तीसरे घर में है तो लाल किताब कहती है कि तीसरे घर में लाल किताब और प्राचीन ज्योतिष शास्त्र भी हमें इसमें अच्छा माना जाता है, ठीक है। क्योंकि तीसरा घर मिथुन राशि यानी आती है बुध की राशि, तो राहु बुध का मित्र है, ठीक है। तीसरे घर हिम्मत, हौसला और बाजू का घर है। इस घर में राहु बैठ जाने के कारण बाजू में ताकत प्रदान करता है, यानी कि हमें बहुत करेजियस बनाता है, ठीक है।
तथा हिम्मत हौसले वाला भी बनाता है। लाल तो ठीक है तो इसमें हम लोग कहते हैं इस घर में राहु कहीं ना कहीं उच्च होता है, ठीक है, और इसके सामने धन और मीन मीन राशि में नीच हो जाता है क्योंकि ये घर गुरु के हैं। लाल किताब में राहु को शांत बुध से ही किया जाता है और केतु को शांत गुरु से किया जाता है। तीसरे घर में राहु हिम्मत हौसला बढ़ाता और किसी तरीके से निराश नहीं होने देता। राहु तीसरे घर में होने से कोई उपाय की जरूरत नहीं पड़ती। अगर राहु तीसरे घर में बैठा और बैठकर सूर्य, चंद्रमा या शुक्र को पीड़ित करता है तब तब जातक को लूले, लंगड़े, अपाहिज एवं पागल की सेवा करना चाहिए तथा गरीब कन्या की शादी में विवाह में मदद करना चाहिए। तो इस तरीके से राहु आपको अच्छा रिजल्ट देगा। अब हम लोग कहते हैं राहु चौथे घर में। राहु चौथे घर में होता है तो ये थोड़ा सा खराब रिजल्ट देता है। चौथा घर में चंद्रमा शामिल होता है क्योंकि चौथा घर में यहाँ पे कर्क राशि होती है, इसका स्वामी मंगल होता है, चंद्रमा होता है, ठीक है। तो राहु केतु चौथे घर में आके बुराई ना करने की कसम खा लेते हैं। लेकिन यहाँ पे ये प्रॉब्लम आती है कि राहु पापी ग्रह तो अपनी वो पाप आदतें जरूर करेगा, ठीक है। इस घर में राहु या केतु होने से जातक अपने माता पिता से दूर हो सकता है, अर्थात विदेश जा सकता है। माता पिता के सुख में कमी भी हो सकती है। उसका मकान किराए का बार बार बदली हो सकती है। वाहन सुख की कुछ कमी हो सकती है। जातक मकान तोड़ लेता है या लैट्रिन बाथरूम तोड़ देता है तब बहुत ज़्यादा परेशानी भी हो सकती है। मैं हम ये सब बता सकते हैं कि मकान बनाना एक जीव, नया जीवन शुरू करता है। मैंने अपने जीवन में देखा जब जातक मकान बनाता है तब उस समय कष्ट या झगड़ा या लड़ाई होता है। इसके बचाव के लिए झगड़ा लड़ाई बचाव रखने के लिए तथा मजदूरी को मजदूर पर पूरा देना चाहिए। राहु चार वाले को अपने घर में कच्चे कोले नहीं रखने यही अपने मकान में तोड़फोड़ करनी चाहिए। मछली और तोते नहीं पालना चाहिए। हर साल 400 ग्राम धनिया को जल में प्रवाह करने से राहु के बुरे प्रभाव से बचाव होगा तथा अपना जितना साफ सुथरा होगा उतना ही राहु को बुरा प्रभाव कम होगा। हाथी शेर का खिलौना खराब और नशे के समान दवाई घर में बुरे राहु केतु की पहचान है, ठीक है। तो दोस्तों ये रही वीडियो। अब आपको मैं नेक्स्ट पार्ट में बनाऊंगा इसके आगे पार्ट।